दोस्तों, आज का हमारा क्वेश्चन है which type of polynomial is this four x की पावर फोर प्लस टू। तो दोस्तों, इसका solution आएगा बाई क्वाड्रेटिक polynomial. दोस्तों, क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि ये किस प्रकार की polynomial है। तो दोस्तों, ये जो है ये बाई क्वाड्रेटिक polynomial है। आइए अब इसको डिटेल में समझते हैं दोस्तों। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए दोस्तों polynomial के बारे में। polynomial होता क्या है? polynomial जो है दोस्तों is an algebraic expression of the form, यानी polynomial वो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होता है जो इस फॉर्म के अंदर हो, ए नोट एक्स की power n plus a one x की power n minus one plus a two x की power n minus two and so on a n x की पावर एन माइनस एन यानी कि ज़ीरो लिख सकते हैं। एक्स की पावर इसको हम ज़ीरो के इक्वल भी लिख सकते हैं और ज़ीरो क्या होता है, वन के इक्वल होता है दोस्तों। एक्स की पावर ज़ीरो जो है वन के इक्वल होता है दोस्तों। तो इसको हम लिख सकते हैं, यानी कि ये जो कंप्लीट जो दिखाया हुआ है इसको हम लिख सकते हैं कितना, ए की पावर एन के इक्वल। ये भी सही होगा दोस्तों। तो ये था polynomial. वो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन जो इस फॉर्म के अंदर हो वो क्या कहलाता है, वो polynomial कहलाता है दोस्तों। इसके अंदर जो ए नोट है प्लस ए वन है, ये जो भी है ए टू है, ये सारी जो वैल्यूज हैं वो क्या हैं, वो ए की पावर सॉरी ए एन जो हैं ये सारे के सारे क्या हैं, ये रियल नंबर हैं दोस्तों। रियल नंबर समझते हैं दोस्तों, रियल नंबर वो नंबर होते हैं जिसके अंदर दोनों यानी कि रेशनल नंबर और इरेशनल नंबर दोनों नंबर्स प्रेजेंट हों, वो क्या कहलाते हैं, रियल नंबर कहलाते हैं। यानी कि इनके जगह हम रियल नंबर, यानी कि हम इनकी जगह क्या ल, क्या लिख सकते हैं, रियल नंबर्स लिख सकते हैं। यानी कि ये जो हैं ये रेशनल नंबर भी यहाँ लिख सकते हैं और इरेशनल नंबर भी हम यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद में जो एन लिया है हमने, एन वो क्या है, वो पॉजिटिव इंटीजर है दोस्तों। एन की जो वैल्यू होगी n is equal to positive इंटीजर, ये पॉजिटिव इंटीजर है दोस्तों। तो ये बन गया polynomial. अब एग्जाम्पल के थ्रू हम समझ सकते, इसका एग्जाम्पल लें तो क्या हो सकता है दोस्तों, यहाँ पे हम कुछ भी ले सकते हैं, जैसे फाइव एक्स की पावर एट हो सकता है, प्लस सेवन एक्स की पावर थ्री हो सकता है, प्लस फोर एक्स की पावर ज़ीरो ये हो सकता है। यानी कि ये भी क्या है, एक, ये एक polynomial है दोस्तों। चलिए अब डिग्री के बारे में समझते हैं। डिग्री क्या होती है? Degree of polynomial. Degree of polynomial वो होती है दोस्तों जो मैक्सिमम पावर होती है x की, यानी कि x की जो मैक्सिमम पावर होगी, जैसे इस केस के अंदर हम समझते हैं, इस polynomial में हम समझते हैं जो x की मैक्सिमम पावर है, यानी कि यहाँ पे x की पावर एट हुई तो ये इसकी डिग्री हो गई, तो इसकी डिग्री कितनी हो गई, इस polynomial की डिग्री हुई एट, तो ये इसकी डिग्री होती है दोस्तों। यानी कि किसी polynomial की जो मैक्सिमम पावर होगी वो क्या कहलाएगी, वो उसकी डिग्री कहलाएगी दोस्तों। चलिए अब समझ लेते हैं टाइप ऑफ पॉलिनोमियल्स के बारे में। Types of polynomial. Types of polynomial में दोस्तों पहला जो polynomial आता है, पहली टाइप की polynomial आती है, वो आती है कांस्टेंट, कांस्टेंट polynomial. ये क्या है दोस्तों, इसके अंदर जो degree of polynomial, sorry degree जो होती है, डिग्री ऑफ polynomial जो होती है वो क्या होती है, कांस्टेंट होती है, यानी कि जीरो होती है। यानी x की पावर जो होती है वो जीरो होती है, यानी कि x की पावर जीरो किसके इक्वल होता है, वन के इक्वल। यानी कि हम इसमें कोई भी कांस्टेंट वैल्यू लिख सकते हैं, यानी कि एग्जाम्पल के थ्रू हम समझ सकते हैं, जैसे एट एक कांस्टेंट polynomial है, या फिर हम लिख सकते हैं एट एक्स की पावर जीरो, वो भी एट ही बन जाएगा, क्योंकि x की पावर जीरो क्या होती है, वन, और एट को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो बन जाएगा एट। उसके बाद हम लिख सकते हैं सिक्स भी लिख सकते हैं, फोर भी लिख सकते हैं, ये सारे के सारे क्या हैं, कांस्टेंट polynomial है दोस्तों। उसके बाद दूसरी polynomial कौन सी है दोस्तों, वो है linear polynomial. Linear polynomial, linear polynomial कौन सी polynomial है दोस्तों? लीनियर polynomial वो polynomial है जिसके अंदर जो x की पावर है वो वन के इक्वल है, यानी कि जो डिग्री है polynomial की वो वन होती है, वो लीनियर polynomial कहलाती है दोस्तों।
एग्जाम्पल के थ्रू हम समझ सकते हैं, जैसे एट एक्स की पावर वन प्लस फाइव, तो इसके अंदर जो मैक्सिमम पावर हुई एक्स की वो वन के इक्वल है, यानी कि इसको हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं एट एक्स प्लस फाइव। यदि हम एक्स की कोई भी पावर ना लगाएँ तो वो वन के इक्वल है दोस्तों। अब चलते हैं तीसरी polynomial यानी कि क्वाड्रेटिक polynomial. क्वाड्रेटिक polynomial ये polynomial है दोस्तों जिसके अंदर जो डिग्री होती है या मैक्सिमम पावर होती है x की, वो होती है टू के इक्वल, यानी कि वो polynomial जिसकी जो डिग्री हो वो टू के इक्वल हो, वो क्या कहलाती है? क्वाड्रेटिक polynomial कहलाती है दोस्तों। एग्जाम्पल के थ्रू समझें तो एग्जाम्पल क्या है इसका? इसका हम एग्जाम्पल ले सकते हैं एट एक्स की power two plus two x plus eight. ये क्या है दोस्तों? ये क्वाड्रेटिक polynomial है दोस्तों। चलिए नंबर फोर पे चलते हैं, वो है इसकी polynomial है, वो है bi quadratic polynomial. Sorry, number four पे आएगी दोस्तों क्यूबिक polynomial. ये वो polynomial है दोस्तों जिसके अंदर x की पावर जो होती है वो थ्री के इक्वल होती है, यानी कि जो डिग्री होती है polynomial की वो थ्री के इक्वल होती है। एग्जाम्पल क्या होगा दोस्तों इसका? इसका होगा एट एक्स की पावर थ्री प्लस फाइव, यानी कि इसमें मैक्सिमम पावर कितनी है? थ्री। ये क्या बनेगी? क्यूबिक polynomial. एक और एग्जाम्पल समझे तो एट एक्स की पावर थ्री प्लस फोर एक्स की power two plus three x की पावर वन प्लस फाइव, ये भी क्या है? ये भी एक क्यूबिक polynomial है दोस्तों। आइए नंबर फाइव पे चलते हैं। नंबर फाइव है दोस्तों बाई क्वाड्रेटिक polynomial. ये वो polynomial है दोस्तों जिसके अंदर जो मैक्सिमम पावर होती है x की वो होती है फोर के इक्वल। वो क्या कहलाएगी? बाई क्वाड्रेटिक polynomial. एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं दोस्तों, यानी कि एट एक्स की पावर फोर प्लस टू, ये क्या है?
ये एक बाई क्वाड्रेटिक polynomial है दोस्तों। या फिर एक और एग्जांपल लें तो फाइव एक्स की पावर फोर प्लस थ्री एक्स की पावर थ्री प्लस टू, ये भी एक बाई क्वाड्रेटिक polynomial है दोस्तों। तो आज की वीडियो इतनी ही दोस्तों। मैं आशा करता हूँ आप लोगों के समझ में आया होगा। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। धन्यवाद।